तो लक्चोदी कुछ ऐसी है, study चल रही है अभी मेरी, क्योंकि अगले 10-12 दिन में मेरी लगने वाली एक्जाम है, और इतनी गंदी लगेगी ना, मैं बता नहीं सकती कि कितनी गंदी लग सकती है मेरी, उसके बात में क्या करूंगा, I don't think कि मैं रहपाऊंगी इस दुनिया मे क्योंकि मैं को रोज सुसाइडल थोड़ साते हैं, मैं जात करें, नहीं आते हैं, क्योंकि हम स्ट्रॉंग है, हूं मैं स्ट्रॉंग, I know मुझे, नहीं हूं मैं स्ट्रॉंग या, तो आज की जो टॉपिक है कि लोग को सुसाइडल थोड़ क्यों आते हैं, देखो मेरा दो मानना है कि पहला यह है कि उनको दुनिया से तंग आके सुसाइडल थोड़ थे होंगे, दूसरा जीने का मन नहीं करता होगा, यह तो एक ही बात होगी, नहीं, तो मुझे नहीं पता कि लोग को क्यों आते हैं, लेकिन पर्सनली में को क्यों आते हैं, मैं आपको बताती हूं, पहली बात तो यह कि मेरी सकल अच्छी नहीं है, तो भगवाने जब में को बनाया होगा, तो क्या सोचिए बनाया होगा, सकल अच्छी नहीं ही चलो ठ नहीं दी मान लेती हूं मैं टेलेंट दे देता जिसके बज़ा से मैं इस दुनिया में चल पाऊं अपने टेलेंट के दंपर पर नहीं वह भी नहीं दिया तीसरा जो टेलेंट नहीं दिया में मान गई चलो ठीक हाइड भी नहीं दी टेलेंट भी नहीं दी अमीर खांदन में पैदा कर देता यार देख सकते हो तो मेरे बेग्ग्राउंड को देखर पता कर सकते होगी कितनी अमीर होंगी मैं चलो ठीक है अमीर खांदन में पैदा नहीं हुई दोस्तों अमीर देते थे मेरे सारे दोस्त खांदनी गरीव है अब मैं उनको बोलती हूं कि में को पांसो बेज दे यार चाहिए किते हैं पचास होंगे पचास में से भी 40 का तो मम्मी ने चीनी लेने के लिए बेजाए प्रॉल मैं ताज यहार तो कुछ मीलें वो भी खांदा नहीं गरी ब्यार तो इस बज़र से कभी-कभी सुसाइडल ठोड़ा आता है कि भगवान ने में को कुछ सोचा समझा नहीं ऐसे धर्तिबे बेज दिया मेरा तो कुछ है नहीं इधर लाइसेंस कुछ भी नहीं है मेरे पास भाई हाइड नहीं दी सकल नहीं दी टैलेंट नहीं दिया अमीर नहीं वेजा तो क्या गरूंगी जीकर भाई कुछ नहीं हमको मारो हमको जिन्दा मत छोड़ो सालो फिर मेरे अंदर एक हो बात है कि चलो ठीक है एक सुगर डैडी पटा लेते हैं लाइफ में क्या पता है चल जाए मेरी जीबन पर नहीं सुगर डैडी भी अपनी सकल देखेगा हाइड देखेगा रिच देखेगा ना कुछ बगवान कभी-कभी तो ऐसा लगता कि यहीं नहीं यार गोटे तो मेरे जैसा बुरा लगता है भाया आप लोग भी जांते है चलो यार भाय यार नहीं बोलना में को कुछ ओर अध।